Hello students, welcome to my English learning YouTube channel Success Plus, and today I am going to provide you practice set third of reordering for class 9th and 10th. Dear students, video start करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को Subscribe कर लें और पास में बने हुए बेल के आइकन को ही प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो समय से मिलते रहें और आप हमारे संपर्क में बने रहें और साथ साथ में आप अपनी बोर्ड एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन को कंटिन्यू रख सकें। ओके, तो without wasting any time let us start the exercise practice set number 3। Dear students, देखते हैं Reordering को आगे बढ़ाते हुए, जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि सेंटेंस जो होते हैं वो <clears throat> एक सीक्वेंस में नहीं होते, उनको हमें सीक्वेंस में करना पड़ता है। तो देखते हैं फर्स्ट सेंटेंस इस एक्सरसाइज का है, week last Madras in was I. ठीक है, तो इसका मीन्स यहाँ पर है कि मैं पिछले वर्ष मद्रास में था, सॉरी पिछले सप्ताह। तो I was, ठीक है, मैं था कहाँ, इन मद्रास, मद्रास में, कब, लास्ट वीक। तो I was in Madras last week, बिल्कुल एकदम रिवर्स ऑर्डर में हो रहा है। I was in Madras last week. Okay, second देखते हैं, has my book taken who. देखिए मैंने आपको बताया था जिस सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क लगा होगा आप समझ लें वो सेंटेंस इंट्रोगेटिव के रूप से ही बनेगा। तो WH word who है, ये सबसे पहले आ जाएगा हु, फिर हेल्पिंग वर्ब आएगी हैज़, फिर वर्ब आएगी टेकन, फिर आएगा my book. Who has taken my book means मेरी किताब किसने ली है। ओके, नेक्स्ट ये सेंटेंस देखिए डियर स्टूडेंट्स रिपीट हो रहा है, ये पहले भी एक्सरसाइज में आ चुका है। ऐसे कई सेंटेंसेस जो रिपीट होते हैं और अगर आपका लक अच्छा हुआ तो आपको ये पढ़े हुए सेंटेंसेस में से बोर्ड एग्जाम में मिल जाएंगे। ठीक है, तो देखते हैं, loss his regretting seller the greedy cried. ठीक है, तो हो जाएगा the greedy seller, यानी the greedy seller लालची विक्रेता। ठीक है, the greedy seller लालची विक्रेता, क्राइड मीन्स चीखा, चिल्लाया, रिग्रेटिंग his loss अपने नुकसान पर पश्चाताप करते हुए। ठीक है, नेक्स्ट है, देखिए ये सेंटेंस भी बहुत आता है आप लोगों को, अभी तक आप लोगों ने समझ लिया होगा, कई बार ये सेंटेंस आ चुका है। Give me eat to something please, यानी please give me something to eat, कृपया मुझे कुछ खाने के लिए दीजिए। ठीक है, नेक्स्ट है, gave his the father poor 500 treatment rupees for. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि उसके पिता ने गरीब आदमी को 500 रुपये इलाज के लिए दिए। ठीक है, तो हो जाएगा his father gave, उसके पिता ने दिए 500 रुपीज़, 500 रुपये किसे, सॉरी एक बार दोबारा से देखते हैं। His father, उसके पिता ने, गेव मीन्स दिए, किसे दिए, the poor, गरीब, यानी गरीब को दिए। कि क्या दिया, 500 रुपीज़ दिए, और किस काम के लिए दिए, फॉर ट्रीटमेंट, इलाज के लिए। ठीक है, फिर से देख लेते हैं। His father gave the poor 500 rupees for treatment. Okay, कुछ सेंटेंस नंबर 6 है, the mountains of the tops covered snow are with year the throughout. ठीक है, तो पहले आ जाएगा the tops यानी कि चोटियाँ, फिर ऑफ मीन्स की, किसकी, the mountains यानी कि पर्वतों की चोटियाँ, पहाड़ों की चोटियाँ, फिर आएगा आर, फिर आएगा वर्ब कवर्ड, ढकी रहती हैं, फिर आएगा विद, किससे, स्नो मीन्स बर्फ से ढकी रहती हैं, थ्रो आउट मीन्स संपूर्ण, the year means वर्ष भर, यानी सारे वर्ष भर पहाड़ों की चोटियां बर्फ से ढकी रहती हैं। एक बार और देख लेते हैं। The tops of the mountains are covered, फिर with snow throughout the year. ठीक है, और लास्ट है इसका go Agra not did he yesterday to. ठीक है, तो ही सब्जेक्ट है, पहले आ जाएगा ही, फिर आ जाएगा हेल्पिंग वर्ब did, फिर आएगा नॉट, फिर आएगी वर्ब गो, फिर आएगा टू, फिर आएगा आगरा, फिर आएगा यस्टरडे, यानी कि he did not go to Agra yesterday means वह कल आगरा नहीं गया। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो बहुत ही आसान है, इसमें कुछ टफ नहीं है, आप लोगों को बहुत ही ईजिली समझ में आ रहा होगा। और अब हम लोग देख लेते हैं अगला PracticeSet, सॉरी PracticeSet तो यही है, बट अगले बोर्ड एग्जाम्स में आए हुए 7 सेंटेंस हमारे सामने और भी हैं, तो ये देखें। फर्स्ट है never hard goes waste work. देखिए ये सेंटेंस भी रिपीट हुआ है, तो इसका मीन्स क्या है कि कठिन परिश्रम कभी भी बेकार नहीं जाता है। ओके, तो हार्ड वर्क, ठीक है, कठिन परिश्रम, फिर नेवर कभी नहीं, गोज मीन्स जाता है, वेस्ट मीन्स बर्बाद, कठिन परिश्रम कभी बर्बाद नहीं जाता है। Once more, hard work never goes waste, ठीक है, नेक्स्ट है 5 4 days medicine this take regularly, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये किसी ने किसी को सलाह दी, शायद डॉक्टर्स ने ही सलाह दी होगी कि take means low, this means इस, मेडिसिन मीन्स दवाई को, ठीक है, इस दवाई को लो, रेगुलरली मीन्स नियमित रूप से, फॉर 5 डेज 5 दिनों तक, ठीक है। Take this medicine regularly for 5 days, ठीक। नेक्स्ट है the servant food for cooks us. तो the servant subject है नौकर, फिर वर्ब आएगा क्या, कुक्स। The servant cooks क्या, फूड यानी कि भोजन, फॉर अस हमारे लिए, ठीक है। सर्वेंट यानी जो नौकर है वो हमारे लिए भोजन बनाता है। फिर नेक्स्ट है school not did to he go, ठीक है। तो कैसे बनेगा, he did not go to school, यानी कि वह स्कूल नहीं जाता है। फिर नेक्स्ट है it a was sight fine see to, यानी कि यह it subject हो जाएगा, it was means था, क्या था, अ फाइन साइट एक सुंदर दृश्य, टू सी देखने लायक, देखने के लिए, ठीक है। It was a fine sight to see. Okay, number 6, my taught swimming me father. देखिए डियर स्टूडेंट्स, ये सेंटेंस फिर रिपीट हुआ है और कितनी बार ये आ चुका है, आप लोगों को बहुत ध्यान से समझ लेना इसे, मे बी ये रिपीट हो जाए, ठीक है। My taught swimming me father, यानी कि मेरे पिताजी ने मुझे स्विमिंग सिखाई, ठीक है। तो my father, फिर वर्ब आएगी क्या, टॉट, फिर आएगा ऑब्जेक्ट मी, फिर क्या आएगा, स्विमिंग तैरना। तो my father taught me swimming, मेरे पिताजी ने मुझे तैरना सिखाया। नेक्स्ट है advised he brother his take to care his health of. इसका मतलब उसने अपने भाई को सलाह दी कि वह अपने स्वास्थ्य की केयर करे, यानी अपने हेल्थ की देखभाल रखे। तो हो जाएगा सब्जेक्ट ही, कहाँ गया ही, ठीक है, ही एडवाइज्ड, उसने सलाह दी, किसे, his brother, अपने भाई को, किस बात के लिए, टू टेक केयर मीन्स ध्यान रखने के लिए, ऑफ his health अपने स्वास्थ्य का, यानी कि he advised his brother to take care of his health. Okay dear students, तो ये आपका PracticeSet 3 हो गया है Reordering का। I hope you all understood the practice set.
ओके, और नेक्स्ट PracticeSet मैं आपको बहुत ही जल्दी प्रोवाइड करवाऊंगा। तब तक के लिए आप इसको पढ़ते रहें। Okay, good bye, thank you.